हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। तो कक्षा 10 विज्ञान के क्वेश्चन बैंक के सॉल्यूशन की सीरीज में आज हम आपके अध्याय 3 धातु एवं अधातु के आपकी प्रश्न बैंक के अंदर जो महत्वपूर्ण प्रश्न दिए गए हैं उनको डिस्कस करेंगे। हमने चैप्टर 1 और चैप्टर 2 के महत्वपूर्ण जो प्रश्न दिए गए थे आपकी क्वेश्चन बैंक के अंदर उन सभी को बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां जाकर आप उन क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं अध्याय 3 के महत्वपूर्ण प्रश्नों की। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर जिंक की बजाय टीन का लेप होता है क्योंकि? खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर जिंक की बजाय किसका लेप होता है? टीन का लेप होता है, क्यों? इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है कि जो टीन है उस टीन की अपेक्षा जिंक अधिक कैसा होता है? अभिक्रियाशील होता है। यानी जिंक है वो टीन की तुलना में ज्यादा क्रियाशील होता है, इस वजह से उस पर जंग लाने की संभावना होती है। लेकिन जो टीन है वो जिंक की तुलना में बहुत कम अभिक्रियाशील है और ये आसानी से वायुमंडल की ऑक्सीजन के साथ या नमी के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, अतः उस पर आसानी से जंग नहीं लगता है। यही कारण है कि खाद्य पदार्थ के जो डिब्बे होते हैं उन पर जिंक की बजाय टीन धातु का लेप किया जाता है। दूसरा है, विद्युत तारों की परस्पर वेल्डिंग के लिए कौन सी मिश्र धातु को प्रयुक्त करते हैं? वेल्डिंग तारों की परस्पर, विद्युत तारों की परस्पर वेल्डिंग के लिए हम जो मिश्र धातु काम में लेते हैं वो होती है सोल्डर। कौन सी होती है? सोल्डर। तीसरा प्रश्न है कि सोल्डर मिश्र धातु का गलनांक बहुत कम होता है, इसमें शामिल है। यानी जो सोल्डर मिश्र धातु है वो किन किन धातुओं से मिलकर बनी होती है? तो वो बनी होती है लेड और टीन के मिश्रण से। किसके मिश्रण से? लेड और टीन के मिश्रण से। चौथा है, कार्बन का क्रिस्टलीय अपररूप कौन सा है? कार्बन का क्रिस्टलीय अपररूप कौन सा है? हीरा, ग्रेफाइट, फुलरीन। तो ये तीनों ही कार्बन के क्रिस्टलीय अपररूप है, हीरा, ग्रेफाइट और फुलरीन। पांचवा प्रश्न है, स्टेनलेस स्टील में आयरन को किनके साथ मिश्रित किया जाता है? स्टेनलेस स्टील में आयरन को किसके साथ मिश्रित किया जाता है? तो किसके साथ किया जाता है? निकिल और क्रोमियम के साथ में। यानी स्टेनलेस स्टील जो मिश्र धातु है वो बनी होती है आयरन, निकिल और क्रोमियम के संयोजन से।
छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी अधातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? इनमें से ऐसी कौन सी अधातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो वो है ब्रोमीन। यदि यहाँ पर पूछा होता कि ऐसी कौन सी धातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है, तो वो होता है आपका Hg यानी पारा अथवा मरकरी। ये धातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है और ब्रोमीन अधातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। सातवां, धातु जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है वह कौन सी धातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो वो है पारा या मरकरी। आठवां, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अम्लीय ऑक्साइड बनाएगा? अम्लीय ऑक्साइड कौन सा तत्व बनाएगा? तो जो आपका कार्बन है, कार्बन कैसा बनाएगा? अम्लीय ऑक्साइड, क्योंकि कार्बन क्या है? अधातु है, और अधातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके कौन से ऑक्साइड बनाती है? आपके अम्लीय ऑक्साइड बनाती है। नौवां है, वायु में लंबे समय तक उद्भासन से सिल्वर की वस्तुएं काली हो जाती है, यह किससे बनने से होता है? यानी जब हम सिल्वर यानी चांदी की बनी जो वस्तुएं हैं वो कुछ समय तक अगर खुले में रहती है या वायु के संपर्क में रहती है तो चांदी की जो ऊपरी परत है वो काली हो जाती है। तो ये किसकी वजह से होता है? तो ये होता है सिल्वर सल्फाइड के बनने से। सिल्वर वायु में उपस्थित सल्फर गैस के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है? सिल्वर सल्फाइड बनाता है, और सिल्वर सल्फाइड की वजह से ही चांदी के बने जो आभूषण हैं वो कुछ समय बाद काले पड़ जाते हैं। दसवां है, एक्वारेजिया में सांद्र HCl और सांद्र HNO3 किस अनुपात में होते हैं? किस अनुपात में होते हैं? तो तीन अनुपात एक में। एक्वारेजिया का ही दूसरा नाम क्या है? अम्लराज। इसका उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो धातुओं और आभूषणों को गलाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ग्यारहवां प्रश्न है, कोई धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके उच्च गलनांक वाला यौगिक बनाती है, यह यौगिक जल में विलय है, तो धातु का नाम बताइए। कोई धातु है जो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके एक उच्च गलनांक वाला क्या बनाती है? यौगिक, तो उसका नाम क्या है? उस यौगिक, वो यौगिक जल के अंदर विलय है, तो उस धातु का नाम क्या है? तो उस धातु का नाम है कैल्शियम। ठीक है, कैल्शियम ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाती है? कैल्शियम ऑक्साइड बनाती है। बारहवां, निम्नलिखित में से आयनिक यौगिक नहीं है। कौन सा यौगिक है जो आयनिक नहीं है? तो जो आपका CCl4 है ये कैसा है? ये आपका कार्बनिक यौगिक है, न कि आयनिक यौगिक। आगे बात करें, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तेरहवां प्रश्न है, पहली खाली जगह है धातु तथा अधातु में इलेक्ट्रॉन के खाली जगह से बने यौगिक को आयनिक यौगिक कहते हैं। तो धातु और अधातु में इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण से बनने वाले यौगिक को धातु और अधातु में इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण के कारण बनने वाले यौगिक को आयनिक यौगिक कहा जाता है। दूसरा, दो या दो से अधिक धातुओं के खाली जगह मिश्रण को मिश्र धातु कहते हैं। तो दो या दो से अधिक धातुओं के समांगी मिश्रण को क्या कहते हैं? मिश्र धातु कहते हैं। तीसरा, आयनिक यौगिकों का गलनांक और क्वथनांक बहुत अधिक होता है क्योंकि विपरीत आवेशित आयनों में मजबूत क्या होता है? अंतर आयनिक आकर्षण बल होता है। ठीक है, अंतर आयनिक आकर्षण बल, और इस मजबूत अंतर आयनिक आकर्षण बल के कारण ही आयनिक यौगिकों का गलनांक और क्वथनांक कैसा होता है? उच्च होता है। ठीक, आगे बात करें प्रश्न संख्या चौदह की। दिया हुआ है, ऐसी दो धातुओं के नाम बताइए। किसके? दो धातुओं के नाम बताने हैं जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है। ऐसी दो धातुएं जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है। तो देखो कौन कौन सी है। पहली है आपकी सोना, ठीक है, एयू ओरम जिसे हम गोल्ड कहते हैं। दूसरी है चांदी जिसे एजी कहते हैं, प्रतीक क्या है? एजी। और तीसरी है आपकी प्लेटिनम। ये तीनों धातु क्या है? बहुत अधिक क्रियाशील है, यानी सक्रियता श्रेणी में, सॉरी, बहुत कम क्रियाशील है। ये सक्रियता श्रेणी में सबसे नीचे पाई जाती है और इन तीनों की जो क्रियाशीलता है वो क्रियाशीलता क्या है? क्रियाशीलता सबसे कम है। इन तीनों की जो क्रियाशीलता है वो क्रियाशीलता क्या है? सबसे कम है। इस वजह से ये प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती है। आगे बात करें प्रश्न संख्या पंद्रह कि लोहे और इस्पात को जंग से बचाने के लिए इस पर जस्ते की पतली परत चढ़ाना क्या कहलाता है? तो लोहे और इस्पात से बचाने के लिए इस पर जो जस्ते की पतली परत चढ़ाई जाती है ताकि इनका संचारण आसानी से नहीं हो, तो उस विधि का नाम है गैल्वेनीकरण या यशद लेपन। क्या नाम है? गैल्वेनीकरण अथवा यशद लेपन। ठीक है, गैल्वेनीकरण अथवा यशद लेपन। अगला प्रश्न संख्या सोलह, सक्रियता श्रेणी किसे कहते हैं? सक्रियता श्रेणी किसे कहते हैं? तो यहाँ पर हम उत्तर लिख देंगे कि जब धातुओं को उनकी क्रियाशीलता के आधार पर अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है तो उस श्रेणी या सूची को कहते हैं सक्रियता श्रेणी। तो यहाँ पर लिख देंगे धातुओं को, धातुओं को उनकी क्रियाशीलता के, उनकी क्रियाशीलता के आधार पर, आधार पर अवरोही क्रम में अवरोही क्रम में जमाने पर यानी व्यवस्थित करने पर प्राप्त सूची या प्राप्त श्रेणी, उसे क्या कहते हैं? सक्रियता श्रेणी। धातुओं को जब उनकी क्रियाशीलता के आधार पर, किसके आधार पर? क्रियाशीलता के आधार पर जब अवरोही क्रम में, ठीक है, अवरोही क्रम में व्यवस्थित कर दिया जाता है तो उस श्रेणी को कहते हैं सक्रियता श्रेणी। ठीक, प्रश्न संख्या सत्रह, विद्युत अपघटनी परिष्करण विधि में अविलय अशुद्धियाँ एनोड तली पर निक्षेपित हो जाती है, उसे कहते हैं। तो विद्युत अपघटनी परिष्करण विधि में जो अविलय अशुद्धियाँ होती हैं वो अंत में एनोड की तली के ऊपर क्या हो जाती है? जमा हो जाती है, जिसे क्या कहते हैं? जिसे कहते हैं एनोड पंख। क्या कहते हैं बच्चों? एनोड पंख कहते हैं। ठीक है, आगे बात करें प्रश्न संख्या अठारह, खनिज और अयस्क में अंतर क्या है? हमें खनिज और अयस्क में क्या बताना है? अंतर बताना है। तो देखें कि खनिज और अयस्क के अंदर अंतर क्या होता है। तो हमने एक भाग में लिखा है खनिज और दूसरे भाग में लिखा है अयस्क। खनिज किसे कहते हैं? जिन प्राकृतिक पदार्थों में धातुओं के यौगिक पाए जाते हैं उन्हें खनिज कहते हैं। जो प्रकृति से प्राप्त पदार्थ है जिनमें धातुओं के यौगिक पाए जाते हैं उन्हें खनिज कहते हैं। फिर अयस्क की परिभाषा क्या है? जिन खनिजों से लाभदायक तथा सुविधापूर्वक ढंग से धातुएँ प्राप्त की जा सकती है उन्हें खनिजों को क्या कहते हैं? उन खनिजों को कहते हैं अयस्क। ठीक, दूसरा बिंदु है, अनेक खनिजों में धातु की प्रतिशत मात्रा काफी बड़ी मात्रा में होती है, जबकि अन्य में धातु की प्रतिशत मात्रा बहुत ही क्या होती है? कम होती है। यानी कुछ खनिजों के अंदर धातु की मात्रा बहुत ज्यादा होती है तो कुछ के अंदर धातु की प्रतिशत मात्रा बहुत कम होती है। अयस्क की बात करें तो धातुओं की प्रतिशत मात्रा सभी अयस्कों में पर्याप्त होती है, जबकि बात करें अयस्क की तो अयस्क के अंदर धातुओं की जो प्रतिशत मात्रा है वो पर्याप्त मात्रा में होती है। तीसरा अंतर है, कुछ खनिजों में बहुत अधिक अशुद्धियाँ होती है जो धातु के निष्कर्षण में क्या करती है? रुकावट डालती है। वही अयस्कों में कोई भी आपत्तिजनक अशुद्धियाँ नहीं होती है। चौथा अंतर, सभी खनिजों को धातु निष्कर्षण के लिए उपयोग में नहीं लाया जा सकता। सभी खनिजों को धातु निष्कर्षण में या धातु निष्कर्षण के लिए उपयोग में नहीं लाया जा सकता। सभी खनिज अयस्क नहीं होते हैं। मतलब क्या है? सभी खनिज अयस्क नहीं होते। वही अयस्क की बात करें तो सभी अयस्कों को धातु के निष्कर्षण के लिए उपयोग में लाया जा सकता है और सभी अयस्क क्या होते हैं? सभी अयस्क के अंदर धातु होती है और वो अपने आप में खनिज होते हैं। तो ये दोनों के अंदर अंतर हो गया कि खनिज और अयस्क में अंतर क्या होता है। प्रश्न संख्या उन्नीस है, कि किसी धातु के विद्युत अपघटनी परिष्करण में प्राप्त आप एनोड, कैथोड और विद्युत अपघट्य के रूप में किसे प्रयुक्त करेंगे? हमें किसी धातु का क्या करना है? विद्युत अपघटनी परिष्करण करना है। तो उस स्थिति उस स्थिति में आप एनोड, कैथोड और विद्युत अपघट्य के रूप में किसका उपयोग करेंगे? तो देखो, यदि हमें कोई धातु एम है, उसका हमें क्या करना है? विद्युत अपघटनी परिष्करण के की मदद से उसे क्या करना है? धातु का शोधन करना है, शुद्ध धातु प्राप्त करनी है। तो हम एनोड किसे बनाएँगे? धातु एम की अशुद्ध मोटी प्लेट को। जो धातु है, धातु एम, उसकी जो अशुद्ध मोटी प्लेट है उसको हम बनाएँगे एनोड। कैथोड किसे बनाएँगे? धातु एम की शुद्ध पतली प्लेट को हम क्या बनाएँगे? कैथोड। और अब गट्टे किसका उपयोग करेंगे? धातु एम का जल में घुलनशील विलयन। अब गट्टे के रूप में किसका उपयोग करेंगे? धातु एम का जल के अंदर घुलनशील विलयन का उपयोग हम विद्युत अपघट्य के रूप में करेंगे। तो ये आपको हमेशा याद रखना है कि एनोड बनेगा वो उस धातु की अशुद्ध मोटी प्लेट का बनेगा, कैथोड बनेगा उस धातु की शुद्ध पतली प्लेट का, और विद्युत अपघट्य के रूप में उस धातु का जल के अंदर घुलनशील विलयन का उपयोग किया जाएगा। प्रश्न संख्या 20 है आगे आपका कि निस्तापन और भर्जन में अंतर क्या है? किसमें अंतर बताना है? निस्तापन और भर्जन में। देखो, एक भाग में लिखा है भर्जन, दूसरे में लिखा है निस्तापन। तो भर्जन का उपयोग सल्फाइड अयस्कों के शुद्धिकरण के लिए किया जाता है, वही निस्तापन का उपयोग कार्बोनेट और हाइड्रेट अयस्कों के शुद्धिकरण के लिए किया जाता है। दूसरा अंतर, भर्जन में अयस्क को वायु की उपस्थिति में गर्म किया जाता है, वही निस्तापन में अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में गर्म किया जाता है। भर्जन में SO2 गैस उत्पन्न होती है, वही निस्तापन के अंदर CO2 गैस उत्पन्न होती है। ये दोनों के अंदर अंतर है। यहाँ पर देखो भर्जन के उदाहरण दिए हुए हैं। जिंक सल्फेट की अभिक्रिया के साथ हो रही है, ऑक्सीजन के साथ उसको गर्म कर रहे हैं, तो क्या बनेगा? जिंक ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। फिर लेड सल्फाइड को ऑक्सीजन की उपस्थिति में गर्म कर रहे हैं तो लेड ऑक्साइड और आपका SO2। फिर कॉपर सल्फेट को गर्म कर रहे हैं ऑक्सीजन की उपस्थिति में तो कॉपर ऑक्साइड और आपकी सल्फर डाइऑक्साइड बनेगी। तो यहाँ पर हम भर्जन के जरिए जितने भी अयस्क है वो कौन से हैं? वो सब आपके सल्फाइड अयस्क है। यानी भर्जन विधि का उपयोग सल्फाइड अयस्कों के शुद्धिकरण के लिए किया जाता है। फिर बात करें निस्तापन के उदाहरण की, तो जैसे यहाँ पर दिया हुआ है F E two O three dot X H two O, इसको गर्म करेंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा? F E two O three और एक्स एच टू ओ। इसी तरह Z N C O three zinc carbonate को गर्म करेंगे तो जिंक ऑक्साइड और सी ओ टू। तो यानी निस्तापन का उपयोग कार्बोनेट और आपके हाइड्रेट अयस्कों के शुद्धिकरण के लिए किया जाता है। ये दोनों के अंदर अंतर हो गया। प्रश्न संख्या 21, उभयधर्मी ऑक्साइड किसे कहते हैं और दो उभयधर्मी ऑक्साइडों के उदाहरण देने हैं। तो नाम से पता चल रहा है उभयधर्मी ऑक्साइड, यानी ऐसे धातु ऑक्साइड जो अम्लीय और क्षारीय दोनों प्रकार के व्यवहार यानी गुण प्रकट करते हैं, उन्हें कहते हैं उभयधर्मी ऑक्साइड। मतलब ये धातु ऑक्साइड आपके अम्ल और क्षार दोनों के साथ रिएक्शन करके क्या बनाते हैं, आपके लवण और जल बनाते हैं। उदाहरण की बात करें, एल्यूमिनियम ऑक्साइड Al2O3 और आपका जिंक ऑक्साइड ZnO, ये दोनों ही उभयधर्मी ऑक्साइड के उदाहरण हैं जो अम्ल और क्षारक दोनों के साथ अभिक्रिया करके लवण और जल बनाते हैं। प्रश्न संख्या 22, आप सबने बहुत बार पढ़ा होगा कि सोडियम को केरोसिन के तेल में डुबोकर क्यों रखा जाता है। सोडियम को केरोसिन तेल के अंदर डुबोकर क्यों रखा जाता है? तो सोडियम बहुत अधिक कैसी धातु है, सक्रिय धातु है, जो वायु में उपस्थित ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाती है, सोडियम ऑक्साइड। और यह सोडियम ऑक्साइड पानी से क्रिया करके सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन उत्पन्न करता है। और वायु में खुला छोड़ देने पर यह क्या पकड़ लेती है, आग पकड़ लेती है। इस वजह से सोडियम को केरोसिन तेल के अंदर डुबो कर रखा जाता है ताकि इसका ऑक्सीजन के साथ संपर्क न हो और आग लगने जैसी घटना न हो। ठीक है, कारण क्या है कि सोडियम बहुत ही अभिक्रियाशील धातु है, ये वायु में उपस्थित ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है, सोडियम ऑक्साइड। और ये सोडियम ऑक्साइड तुरंत ही पानी के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करता है। और सोडियम को वायु में खुला छोड़ देने पर यह तुरंत ही आग पकड़ लेता है। अतः सोडियम को मिट्टी के तेल यानी केरोसिन के अंदर डुबोकर रखा जाता है। प्रश्न संख्या 22, धातु क्रम क्या है? तो किसी धातु के अयस्कों में से उस धातु को प्राप्त करने के संपूर्ण वैज्ञानिक और औद्योगिक प्रक्रम को क्या कहते हैं, धातु क्रम। कोई धातु का अयस्क है, उसमें से हमें शुद्ध धातु प्राप्त करनी है, तो उस शुद्ध धातु को प्राप्त करने के लिए जितने भी वैज्ञानिक और जो औद्योगिक प्रक्रियाएं होती है उन्हें कहते हैं सम्मिलित रूप से धातु क्रम। या दूसरे शब्दों में कहे तो अयस्क से धातु को प्राप्त करने की जो विधि है वो कहलाती है धातु क्रम। अयस्क से धातु को प्राप्त करने की विधि क्या कहलाती है, धातु क्रम। दूसरा प्रश्न था गैंग से आप क्या समझते हैं? तो अयस्क और खनिजों के अंदर जो कई प्रकार की अशुद्धियां पाई जाती है, जैसे मिट्टी, कंकड़, पत्थर आदि जो अनावश्यक पदार्थ होते हैं वो कहलाते हैं गैंग। क्या कहलाते हैं, गैंग। प्रश्न संख्या 24, कॉपर के विद्युत अपघटनी परिष्करण का नामांकित चित्र बनाओ। तो अभी मैंने बताया था कि यदि हमें किसी भी धातु का विद्युत अपघटनी परिष्करण करना है तो हम एनोड किसका बनाएंगे, एनोड बनाएंगे हम यहाँ पर कॉपर जो धातु है, कॉपर अशुद्ध धातु, अशुद्ध कॉपर की मोटी परत का, अशुद्ध कॉपर की मोटी परत, ये क्या बनाएंगे, एनोड। कैथोड किसको बनाएंगे, शुद्ध कॉपर की पतली परत, शुद्ध कॉपर की पतली परत, इसको हम क्या बनाएंगे? इसको बनाएंगे हम आपका कैथोड। शुद्ध कॉपर की पतली परत को हम क्या बनाएंगे? कैथोड बनाएंगे। और आपका अपघट्य जिसके अंदर ये घुलेगा वो क्या होगा यहाँ पर? वो होगा आपके अम्लीकृत कॉपर सल्फेट का विलयन, यानी सी यू एस ओ फोर का विलयन। ठीक है, तो देखो आपके सामने चित्र दिया हुआ है, यहाँ पर ये कैथोड है, फिर ये एनोड है, यहाँ पर जो विलयन है वो अम्लीकृत कॉपर सल्फेट का विलयन है। ये पूरा जो आपको बर्तन दिख रहा है वो टैंक है, और लास्ट में जो अपद्रव्य यानी जो गंदगी, जो अविलेय पदार्थ होगा वो इस कोने पर जमा हो जाएगा। इसे हम कहेंगे एनोड पंख। क्या कहेंगे? एनोड पंख कहेंगे। प्रश्न संख्या 25 है आपका, एक तत्व, एक तत्व है ए ऑक्साइड ए टू ओ थ्री बनाता है जो अम्लीय प्रकृति का है। एक तत्व ए है वो ऑक्साइड क्या बनाता है? ए टू ओ थ्री ऑक्साइड बनाता है, और कौन सी प्रकृति का है? अम्लीय प्रकृति का। धातु या अधातु के रूप में ए को पहचानिए, यह ऑक्साइड अम्लीय होगा अथवा क्षारीय, किस प्रकृति का होगा? तो देखो ये ऑक्साइड यहाँ प्रश्न में दिया हुआ है कि अम्लीय प्रकृति का है। कौन सी प्रकृति का है? अम्लीय। और हमें पता है कि जो अधातु होती है वो अम्लीय प्रकृति का ऑक्साइड बनाती है। तो यहाँ पर जो तत्व ए है वो क्या है? अधातु। क्योंकि अधातु कौन से ऑक्साइड बनाती है? अधातु आपके अम्लीय ऑक्साइड बनाती है। कौन से ऑक्साइड बनाती है? अम्लीय ऑक्साइड। और जो धातु होती है, धातु आपके कौन से ऑक्साइड बनाती है? धातु आपके क्षारीय ऑक्साइड बनाती है। तो यहाँ पर हम स्पष्ट रूप से कह सकते हैं कि यहाँ पर ऑक्साइड की प्रकृति क्या दी हुई है? अम्लीय दी हुई है प्रश्न के अंदर। अतः ये कौन से होगी? अतः ये आपकी अधातु होगी और इसकी प्रकृति क्या होगी? अम्लीय प्रकृति होगी। प्रश्न संख्या 26 है कि प्लेटिनम, सोना और चांदी का उपयोग आभूषण बनाने में क्यों किया जाता है? प्लेटिनम, सोना और चांदी का उपयोग आभूषण बनाने में क्यों होता है? तो प्लेटिनम, सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण बनाने के लिए इसलिए किया जाता है क्योंकि ये धातुएं अत्यंत तन्य होती है, आघात वर्धनीय होती है और कैसी होती है? चमकदार होती है। और इनकी ऑक्सीजन से बंधुता यानी ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करने की जो क्षमता है वो बहुत ही कम होती है। इस कारण से ये वायु की ऑक्सीजन और नमी से अभिक्रिया बहुत कम करती है या न के बराबर करती है और इन पर आसानी से जंग भी नहीं लगता है। इस वजह से आभूषण बनाने में प्लेटिनम, सोना और चांदी का उपयोग किया जाता है, जो क्या है? जो अत्यंत ही कम क्रियाशील है। जो क्या है? अत्यंत कम क्रियाशील है। इस वजह से ये सक्रियता श्रेणी में सबसे नीचे वाले स्थान पर पाई जाती है और अत्यंत कम क्रियाशील होने की वजह से ही ये वायुमंडल की ऑक्सीजन के साथ आसानी से अभिक्रिया नहीं करती है, अतः इनका उपयोग आभूषण बनाने के लिए किया जाता है।
प्रश्न संख्या 27 है आपका कि विद्युत हीटर का तापन तार किसका बना होता है? विद्युत हीटर का तापन तार किसका बना होता है ये बताना है। और दूसरा प्रश्न है कि किसी विद्युत हीटर का जो क्रोड है वो नहीं चमकता जबकि तापन तार चमकता है, कैसे, ये हमें बताना है। तो देखो परिपथ के अंदर जो जुड़ा तार होता है वो साधारण किसका होता है? तांबे का। जबकि जो हीटर का तापन अवयव होता है वो तापन अवयव प्राय किसका बना होता है? नाइक्रोम का। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। हीटर के अंदर जो युक्ति होती है, जो गर्म होती है, वो किसकी बनी होती है? वो बनी होती है नाइक्रोम की। और नाइक्रोम की जो प्रतिरोधकता है वो तांबे से बहुत ज्यादा होती है, इसीलिए तार उत्तप्त नहीं होता, यानी कि चमकता नहीं है। जबकि जो तापन अवयव है वो क्या हो जाता है? वो उत्पन्न हो जाता है। यानी जो तार होता है जो कि तांबे का होता है उसका जो प्रतिरोधकता है वो बहुत ही कम होती है, इस वजह से वो ज्यादा चमकता नहीं है। लेकिन जो नाइक्रोम का तार होता है वो बहुत क्या होता है, बहुत अधिक प्रतिरोधकता वाला होता है और उसका गलनांक बहुत उच्च होता है। इस वजह से जब हीटर के अंदर विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वो नाइक्रोम तार क्या होता है, नाइक्रोम का तार गर्म होता है और फिर चमकना शुरू हो जाता है। आगे बात करें प्रश्न संख्या 28 की, आयनिक यौगिकों के तीन गुण धर्म लिखने हैं। आयनिक यौगिकों के तीन गुण। पहला गुण है कि ये रवादार, ठोस और थोड़े कठोर होते हैं, क्योंकि धन में ऋण आयनों के बीच, क्योंकि धन एवं धन एवं ऋण आयनों के बीच मजबूत आकर्षण बल होता है। आयनिक यौगिक साधारणतः रवेदार, ठोस और थोड़े कठोर यानी भंगुर प्रकृति के होते हैं। कारण क्या है कि वहां पर धन आयन और ऋण आयनों के बीच में मजबूत अंतर आयनिक आकर्षण बल पाया जाता है। आयनिक यौगिकों के गलनांक और क्वथनांक काफी उच्च होते हैं। आयनिक यौगिक जल के अंदर घुलनशील और कार्बनिक घोलकों यानी जो कार्बनिक घोल हैं जैसे केरोसिन, पेट्रोल और बेंजीन आदि के अंदर कैसे होते हैं, अघुलनशील होते हैं। कार्बनिक जो आयनिक यौगिक है वो ठोस अवस्था में विद्युत का चालन नहीं करते हैं, लेकिन द्रव अवस्था में यानी जलीय विलयन में वो क्या करते हैं, विद्युत का चालन करते हैं। तो ये हो गए आपके आयनिक यौगिकों के महत्वपूर्ण गुणधर्म। अगला, आयनिक यौगिकों का गलनांक उच्च होता है क्यों? अभी हमने देखा था कि जो आयनिक यौगिक है वो किससे मिलकर बने होते हैं, आयनों से, न कि अणुओं से। तो विपरीत प्रकार के जो आयन होते हैं यानी आयनिक यौगिक में विपरीत प्रकार के आयन, एक धनात्मक आयन और एक ऋणात्मक आयन, ये दोनों ही आयन महत्वपूर्ण आपके मजबूत अंतर आयनिक आकर्षण बल या कह सकते हैं आयन विद्युत बल, अंतर आयनिक आकर्षण बल के द्वारा एक दूसरे को क्या करते हैं, अपनी ओर आकर्षित करते हैं। और ये आकर्षण बल बहुत ही मजबूत यानी शक्तिशाली होता है। इस वजह से आयनिक यौगिकों का गलनांक क्या होता है, उच्च होता है। यानी सिंपल भाषा में कहे तो आयनिक यौगिक किससे मिलकर बने होते हैं, आयनों से। अतः दो विपरीत आयनों के बीच में बहुत ही मजबूत अंतर आयनिक आकर्षण बल पाया जाता है, जिसकी वजह से आयनिक यौगिकों के गलनांक काफी उच्च होते हैं।
प्रश्न संख्या तीस है कि जो आपका वर्षा जल है वो विद्युत का चालन करता है लेकिन आसुत जल नहीं करता, क्यों? तो देखो कारण क्या है कि जो आश्वित जल होता है वो शुद्ध होता है और उसमें आयन नहीं बनते हैं और उस वजह से तथा विद्युत का चालन किसके द्वारा होता है? आयनों के द्वारा ही होता है। यानी जो आपका आश्वित जल है, जो आसुत जल है या शुद्ध जल है, वो बिल्कुल शुद्ध होता है, उसमें कोई आयन नहीं बनते, क्योंकि आश्वित जल की जो प्रकृति है वो कैसी होती है? उदासीन। क्योंकि उसका पीएच मान कितना होता है? उसका पीएच मान सेवन होता है। इस वजह से इसमें किसी भी प्रकार के आयनों का निर्माण नहीं होता। लेकिन हमें पता है कि विद्युत के चालन के लिए आयनों का उत्पन्न होना ज़रूरी है। तो आश्वित जल के अंदर किसी भी प्रकार के आयनों का निर्माण नहीं होता है और उसमें विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता। लेकिन बात करें वर्षा जल की, तो वर्षा के जल में थोड़ी मात्रा में क्या होते हैं? अम्ल। क्यों? क्योंकि वायु में उपस्थित SO2 और NO2 ये दोनों गैस जल के अंदर मिलकर इसे क्या बना देती है? अम्लीय बना देती है। और ये अम्ल क्या करते हैं? H प्लस आयन उत्पन्न करते हैं। और आयनों की उत्पत्ति की वजह से ही वर्षा जल के अंदर विद्युत धारा का जो चालन है वो आसानी से हो जाता है। आगे बात करें प्रश्न संख्या इकतीस की। धातु और अधातु के ऑक्साइडों की प्रकृति कैसी होती है, उदाहरण देकर समझाए। तो पहले बात करें धातु ऑक्साइड की, तो धातु ऑक्साइडों की प्रकृति कैसी होती है? क्षारीय। क्योंकि जब ये पानी के अंदर घुलते हैं तो क्या बनाते हैं? सार बनाते हैं। क्या बनाते हैं? सार। उदाहरण की बात करें जैसे Na2O, MgO और CaO, यानी सोडियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम ऑक्साइड और कैल्शियम ऑक्साइड। लेकिन कुछ धातु ऑक्साइड जैसे जिंक ऑक्साइड और एल्यूमिनियम ऑक्साइड, इनकी प्रकृति कैसी होती है? उभयधर्मी ऑक्साइड की होती है, क्योंकि ये अम्ल और सारक दोनों की तरह क्या करते हैं? व्यवहार करते हैं। और इन दोनों प्रकार के यौगिकों के साथ क्रिया करके क्या बनाते हैं? लवण और जल बनाते हैं। अतः इन्हें कहते हैं उभयधर्मी ऑक्साइड। दूसरा है अधातु ऑक्साइड। तो जो अधातु ऑक्साइड है वो कौन सी प्रकृति के होते हैं? अम्लीय। क्योंकि जब ये सारों के साथ अभिक्रिया करते हैं तो क्या बनाते हैं? लवण और जल बनाते हैं। उदाहरण के लिए SO2, CO2 और NO2। और कुछ अधातु ऑक्साइड उदासीन भी होते हैं जैसे CO, कार्बन मोनोऑक्साइड। ये कैसे होते हैं? ये उदासीन भी होते हैं। आगे बात करें प्रश्न संख्या बत्तीस की। एक यौगिक है जिसका उपयोग टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने में प्लास्टर हेतु किया जाता है। यह पदार्थ जल को अवशोषित करने पर कठोर हो जाता है। उस पदार्थ को पहचानिए, रासायनिक सूत्र लिखिए और उसके निर्माण की रासायनिक समीकरण की विधि लिखनी है, अभिक्रिया लिखनी है। तो उस पदार्थ का नाम क्या है? प्लास्टर ऑफ पेरिस। सूत्र क्या है? C A S O four आप एच टू ओ। तो पीओपी का एक विशेष गुण यह होता है कि जिसमें जल मिलाते ही ये तुरंत कठोर हो जाता है।
इसके अलावा इसका उपयोग खिलौने बनाने में भी किया जाता है। और जो पीओपी है, इसको हमेशा आर्द्र रोधी बर्तन के अंदर ही रखा जाता है, क्योंकि ये आर्द्र वायु के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाता है? जिप्सम बनाता है। अब पीओपी बनता कैसे है? तो जब जिप्सम को C A S O four two H two O, ये किसका सूत्र है? जिप्सम का। जिप्सम को जब तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर गर्म करते हैं तो क्या बनता है? आपका पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। और आपका जो जल है, जल का कुछ अणु क्या हो जाता है? यहाँ पर अलग हो जाता है। तो ये सूत्र है आपके जिप्सम का और ये सूत्र है आपके पीओपी का, प्लास्टर ऑफ पेरिस का। आगे बात करें प्रश्न संख्या तैंतीस की। निम्न में अभिक्रिया के आधार पर पदार्थ एक्स को पहचानिए, ए, बी और सी के नाम और सूत्र भी लिखिए। तो देखो, कोई आपका पदार्थ एक्स है, वो जिंक के साथ भी अभिक्रिया कर रहा है, वो आपके HCl के साथ अभिक्रिया कर रहा है और आपके C H three C W H यानी एसिटिक अम्ल के साथ भी अभिक्रिया कर रहा है। तो यहाँ पर पहले तत्व एक्स कौन सा है, मैं उसका नाम बताना है। जो तत्व एक्स है वो है आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड। तत्व एक्स कौन सा है? तत्व एक्स है आपका, वो है आपका यहाँ पर सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, ठीक है। फिर यहाँ पर जो ए है, इस ए का मान क्या है? ए का मान है आपका वो है sodium zincate Na2ZnO2। B यहाँ पर जो है, बी का मान है आपका NaCl। क्या है? बी का मान है NaCl, सोडियम क्लोराइड। और यहाँ पर जो सी है, सी की जगह होगा आपका वो होगा सोडियम एसीटेट। क्या होगा? Sodium acetate, C H three C double O N A, है ना। तो देखो यहाँ पर अभिक्रिया दी हुई है कि यहाँ पर जो आपका यौगिक एक्स है वो क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड की जब अभिक्रिया जिंक के साथ हो रही है तो क्या बन रहा है? सोडियम जिंकेट और आपकी हाइड्रोजन गैस बन रही है। जब सोडियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया HCl के साथ हो रही है तो सोडियम क्लोराइड बन रहा है और आपका जल बन रहा है। और जब सोडियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया एसिटिक अम्ल के साथ हो रही है तो सोडियम एसीटेट बन रहा है और क्या बन रहा है? जल बन रहा है। तो इस तरह बच्चों हमने आपके अध्याय तीन के question bank के अंतर्गत जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिए गए थे उन सभी के सॉल्यूशन बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे और ये सारे के सारे प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी साबित होंगे। और पूरे विश्वास के साथ कहता हूं कि ये question bank ऑफिशियल बोर्ड के द्वारा जारी की गई है, है ना। किसके द्वारा? ऑफिशियल बोर्ड के द्वारा ही जारी की गई है। तो इससे बाहर प्रश्न आने की कुछ भी संभावना नहीं बनती है। आपकी बोर्ड परीक्षा का पेपर निश्चित रूप से इन्हीं प्रश्नों से आएगा। तो ज्यादा से ज्यादा अपने मित्रों को शेयर करो और यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को जरूर दबाओ ताकि मेरी प्रत्येक क्लास की जानकारी आपको समय पर मिल सके। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।